आज हम राजस्थान माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की पुस्तक सृजन में संकलित पाठ भय का महत्वपूर्ण सार और प्रश्नोत्तरों को देखेंगे। जैसा कि आप सभी को पता है, ये आपके RPSC 1st-2nd Grade के सिलेबस में शामिल है और काफ़ी विद्यार्थियों के कमेंट्स भी थे कि बोर्ड की पुस्तकों के जो क्वेश्चन आंसर है वो करवाए जाए, तो मैंने एक ये छोटी सी कोशिश की है, आशा है आप सभी को पसंद आएगी। नमस्कार, मैं पूजा गौतम सभी विद्यार्थियों का स्वागत करती हूँ। जब भी आप पाठ पढ़ते हैं तो आपको लेखक की जानकारी होना ज़रूरी है। जो पाठ आप पढ़ रहे हैं उसके लेखक कौन है, साथ ही जो पाठ आपने पढ़ा वो किस विधा का है, उपन्यास है, कहानी है, निबंध है। तो ये दोनों चीज़ें आपको सबसे पहले ध्यान में रखनी होती है। फिर पाठ के अंदर क्या दिया है वो तो हम पढ़ेंगे ही, लेकिन सबसे पहले ये दो चीज़ आपको ध्यान रखनी है क्योंकि इन्हीं से ही प्रश्न पूछ लिए जाते हैं। तो आज हम जो पाठ पढ़ रहे हैं भय, उसके लेखक हैं आचार्य रामचंद्र शुक्ल। भय जो है वो एक निबंध है। इसे आप ध्यान रख सकते हैं कि जब व्यक्ति को भय लगता है तो वो बंध जाता है, तो भय में बंध जाता है, तो भय क्या है, निबंध है। आचार्य रामचंद्र शुक्ल का जन्म अठारह सौ चौरासी ईस्वी में हुआ। राजस्थान बोर्ड की पुस्तक के अनुसार अठारह सौ छियासी है, लेकिन जो आचार्य रामचंद्र शुक्ल का जन्म है वो अठारह सौ चौरासी ईस्वी का है। आचार्य शुक्ल का हिंदी साहित्य का इतिहास अत्यंत प्रामाणिक ग्रंथ है। आप सभी को पता है हिंदी साहित्य का इतिहास नागरी प्रचारणी द्वारा प्रकाशित हिंदी शब्द सागर की भूमिका के रूप में हिंदी साहित्य का विकास के नाम से उन्नीस सौ उनतीस में प्रकाशित हुआ। आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने कुछ ग्रंथों का संपादन भी किया है, जिनमें है हिंदी शब्द सागर, भ्रमर गीत सार, जायसी ग्रंथावली, तुलसी साहित्य। शुक्ल जी मूलतः आलोचक और विचारक थे। उन्नीस सौ चार ईस्वी से आचार्य रामचंद्र शुक्ल के निबंध सरस्वती और आनंद कादम्बनी आदि प्रमुख पत्रिकाओं में छपते थे। निबंधों का संग्रह चिंतामणि का चार भागों में प्रकाशन हो चुका है। तो आचार्य रामचंद्र शुक्ल का जो निबंधों का संग्रह है चिंतामणि, वो चार भागों में प्रकाशित हो चुका है। चिंतामणि भाग एक का प्रकाशन उन्नीस सौ उनतालीस ईस्वी में हुआ और इस भाग एक में कुल सत्रह निबंध है। कई बार एग्जाम्स में पूछा जाता है कि चिंतामणि भाग एक में कितने निबंध हैं, तो ये इसमें है सत्रह निबंध। चिंतामणि भाग एक पर आचार्य रामचंद्र शुक्ल को मंगला प्रसाद पारितोषिक पुरस्कार प्राप्त हुआ। भय निबंध चिंतामणि भाग एक में संकलित है। अब देखिए जो आपका पाठ आ रहा है भय, वो चिंतामणि चार भागों में है, तो किस भाग में ये निबंध दिया हुआ है, तो ये है भाग एक में ये संकलित है।
आचार्य शुक्ल ने एडविन आर्नल्ड के आख्यान काव्य लाइट ऑफ़ एशिया का बुद्ध चरित्र शीर्षक से ब्रज भाषा में अनुवाद किया। तो बुद्ध चरित्र शीर्षक से ब्रज भाषा में अनुवाद किया किसका? लाइट ऑफ़ एशिया का। इसके अलावा आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने बंगला के प्रसिद्ध ऐतिहासिक उपन्यास शशांक का भी अनुवाद किया। आचार्य रामचंद्र शुक्ल ग्रंथावली आठ खंडों में प्रकाशित है, जिसका संपादन किया है डॉक्टर ओम प्रकाश सिंह ने। लेखक की जानकारी के बाद अब पाठ का महत्वपूर्ण सार देखते हैं। पहला पॉइंट है, भय नामक मनोविकार दुखात्मक संवर्ग का भाव है। जैसे आपसे प्रश्न पूछ लिया जाए कि भय नामक मनोविकार किस संवर्ग का भाव है तो दुखात्मक। जिस पर अपना वश ना हो, ऐसे कारण से पहुँचने वाले भावी अनिष्ट के निश्चय से जो दुख होता है, वह भय कहलाता है। भाव या मनोविकार मानव जीवन के प्रेरक होते हैं। किसी आती हुई आपदा की भावना या दुख के कारण के साक्षात्कार से जो एक प्रकार का आवेगपूर्ण अथवा स्तंभकारक मनोविकार होता है, उसी को भय कहते हैं। अगला पॉइंट है, यदि कोई ज्योतिषी किसी गंवार से कहे कि कल तुम्हारे हाथ पाँव टूट जाएँगे तो उसे क्रोध ना आएगा, बल्कि क्या होगा? भय होगा। भय का विषय दो रूपों में सामने आता है, असाध्य रूप और साध्य रूप। तो जैसे प्रश्न पूछ लिया जाए कि भय का विषय कितने रूपों में आता है तो दो रूपों में कौन कौन से? असाध्य रूप और साध्य रूप। यहाँ पर मैंने ये पूरा महत्वपूर्ण सार लिया है, इन्हीं में से प्रश्न आपके बन सकते हैं। अगर इस पाठ से संबंधित कोई प्रश्न आपसे पूछा जाएगा तो इससे बाहर नहीं जाएगा। ये मैंने पूरा प्रयास किया है। अब देखते हैं असाध्य विषय क्या है। असाध्य विषय जिसका किसी प्रयत्न द्वारा निवारण असंभव हो या असंभव समझ पड़े। साध्य विषय जिससे प्रयत्न द्वारा दूर किया जा, किया या रखा जा सकता हो। अगला पॉइंट इसमें विषय के साध्य या असाध्य होने की धारणा परिस्थिति की विशेषता के अनुसार तो होती ही है, पर बहुत कुछ मनुष्य की प्रकृति पर भी अवलंबित रहती है। कड़े दिल का या साहसी आदमी पहले तो जल्दी डरता नहीं और डरता भी है तो संभल कर बचाव के उद्योग में लग जाता है। अब देखिए अगला पॉइंट, भय जब स्वभावगत हो जाता है तब कायरता या भीरुता कहलाता है। तो जैसे प्रश्न पूछ लिया जाए कि भय जब स्वभावगत हो जाता है तब वो क्या कहलाता है? कायरता या भीरुता। और भारी दोष माना जाता है विशेषतः पुरुषों में। स्त्रियों में भीरुता तो उसकी लज्जा के समान ही रसिकों के मनोरंजन की वस्तु रही है।
पुरुषों की भीरुता की पूरी निंदा होती है। अगला पॉइंट, भीरुता की तह में सहन करने की अक्षमता और अविश्वास छिपा रहता है। तो प्रश्न अगर बनता है कि भीरुता की तह में क्या छिपा रहता है, तो अक्षमता और अविश्वास। एक ही प्रकार की भीरुता ऐसी दिखाई पड़ती है जिसकी प्रशंसा होती है, वह है धर्म भीरुता। तो कौन सी भीरुता है जिसकी प्रशंसा बताई गई है पाठ भय में? धर्म भीरुता। दुख या आपत्ति का पूर्ण निश्चय न रहने पर उसकी संभावना मात्र के अनुमान से जो आवेग शून्य भय होता है उसे आशंका कहते हैं। दुखात्मक भावों में आशंका की वही स्थिति समझनी चाहिए जो सुखात्मक भावों में आशा की। प्राणियों की असभ्य दशा में ही भय से अधिक काम निकलता है। तो प्राणियों की किस दशा में भय से अधिक काम निकलता है? असभ्य दशा में। जंगली और असभ्य जातियों में भय अधिक होता है, जिससे वह भयभीत हो सकते हैं और उसी को श्रेष्ठ मानते हैं और उसी की स्तुति करते हैं। अति भय और भय कारक का सम्मान असभ्यता के लक्षण है। अगला पॉइंट है इसमें, अशिक्षित होने के कारण अधिकांश भारतवासी भी भय के उपासक हो गए। वे जितना सम्मान एक थानेदार का करते हैं उतना किसी विद्वान का नहीं। अपने ज्ञान बल, हृदय बल और शरीर बल की वृद्धि के साथ वह दुख की छाया मानो हटाता चलता है। मनुष्य के लिए मनुष्य का भय बना हुआ है। इस भय को छूटने के लक्षण भी नहीं दिखाई देते हैं। देखिए, जो महत्वपूर्ण सार है, इसको लेने का उद्देश्य मेरा ये है कि इन्हीं में से आपके प्रश्न बनेंगे। अगर आप इनको पढ़ लेंगे एक बार, आप एग्जाम जब आपके होंगे, अगर एक बार आप इनको देख लेंगे तो रिवीजन कर लेंगे, तो इन्हीं में से आपके प्रश्न आएंगे, क्योंकि जितना भी पाठ का महत्वपूर्ण सार था वो मैंने यहाँ पर आपके सामने प्रस्तुत कर दिया। और साथ ही कुछ प्रश्न उत्तर है वो इन्हीं में से मैंने बनाए हैं, कैसे आएंगे और अभी जो आपके एग्जाम है उनमें कैसे आए प्रश्न वो भी आप देख लेंगे। तो यहाँ पर इस कारण से मैंने इस सार को लिया है ताकि आपको अच्छे से ये समझ में आए और आपका एक बार रिवीजन हो जाए। मनुष्य के दुख का कारण मनुष्य ही है। अगला पॉइंट, अर्थोन्माद को शासन के भीतर रखने के लिए छात्र धर्म को उच्च और पवित्र आदर्श को लेकर छात्र संघ की प्रतिष्ठा आवश्यक है। जिस प्रकार सुखी होने का प्रत्येक प्राणी को अधिकार है, उसी प्रकार मुक्तांतक होने का भी है। निर्भयता के संपादन के लिए दो बातें अपेक्षित हैं।
पहली, दूसरों को हमसे किसी प्रकार का भय या कष्ट ना हो। दूसरी, हमको कष्ट या भय पहुँचाने का साहस ना कर सके। तो जैसे अगर आपसे प्रश्न पूछा जाए कि निर्भयता के संपादन के लिए कौन सी दो बातें सही है या सत्य है या असत्य है, तो जैसे मान लीजिए पहला दे दिया, दूसरों को हमसे किसी प्रकार का भय या कष्ट ना हो, सही है। दूसरी, हमको कष्ट या भय पहुँचाने का साहस ना कर सके, तो दोनों सत्य में आ जाएगी। इनमें से एक का संबंध उत्कृष्ट शील से है और दूसरी का शक्ति और पुरुषार्थ से। साधु से साधु प्रकृति वाले को क्रूर लोभियों से क्लेश पहुँचता है। अब इसके थोड़े शब्दार्थ है, क्योंकि शब्दार्थ यानी मीनिंग से भी संबंधित प्रश्न पूछे जाते हैं। निर्दिष्ट यानी नियत किया हुआ, भीरुता यानी कायरता, व्यतिक्रम बाधा, क्रम का उलटफेर, आवरण पर्दा या ढकना, वणिक वृत्ति, वैश्यवृत्ति, छात्रवृत्ति, क्षत्रिय धर्म। अब हम इसके कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों को देखते हैं। पहला प्रश्न है, यह प्रश्न अभी RPSC सेकंड ग्रेड संस्कृत विभाग का जो एग्जाम हुआ उसमें पूछा गया है। देखिए, इसमें हमने जो सार था पाठ का वो पूरा पढ़ लिया है और जो भी प्रश्न बनेंगे वो उसी में से बनेंगे। देखते हैं कैसा प्रश्न पूछा गया। सृजन में संकलित आचार्य शुक्ल के निबंध भय के आधार पर बताइए कि इनमें से कौन सा कथन असत्य है। पहला है, भय जब स्वभावगत हो जाता है तब कायरता या भीरुता कहलाता है, ये सत्य है। अशिक्षित होने के कारण अधिकांश भारतवासी भी भय के उपासक हो गए हैं, ये भी सही है। तीसरा देखने से पहले चौथा देख लेते हैं। भय का विषय दो रूपों में सामने आता है, असाध्य रूप व साध्य रूप, ये भी सही है। तीसरा असत्य है, क्योंकि अति भय और भय कारक सम्मान सभ्यता के लक्षण नहीं होते बल्कि असभ्यता के लक्षण होते हैं। तो इसका उत्तर होगा तीसरा। अगला जो प्रश्न है वो है, कल तुम्हारे हाथ पांव टूट जाएँगे, ऐसा वाक्य सुनकर क्या अनुभूत होगा? तो भय होगा। ऐसी कौन सी भीरुता है जिसकी प्रशंसा होती है? तो वो है धर्म भीरुता। भय की अधिकता किसमें रहती है? असभ्य एवं जंगली जातियों में। भय के कौन से दो रूप सामने आते हैं? असाध्य रूप और साध्य रूप। दुखात्मक भावों में आशंका की वही स्थिति समझनी चाहिए जो सुखात्मक भावों में किसकी होती है? आशा की। मनुष्य के दुख का कारण कौन है? मनुष्य। पुरुषों की भीरुता की पूरी निंदा होती है, इस वाक्य में किस शब्द शक्ति का प्रयोग हुआ है? तो इसमें हुआ है अभिधा शब्द शक्ति का। यहाँ पे जो प्रश्न है वो मैंने उसी सार में से बनाए हैं ताकि आपको पता लगे कि किस तरह से प्रश्न पूछे जाते हैं। ये जो टॉपिक है मैंने इसमें सार लेने का मेरा यही कारण है कि आपको एक बार रिवीजन हो जाए। अगर आपको ये तरीका पसंद आता है तो हम इस तरीके को आगे बढ़ाएँगे, नहीं तो जो आपके क्वेश्चन आंसर है वो ही हम शुरू करेंगे।
भय जब स्वभावगत हो जाता है तब वह कहलाता है, क्या कहलाता है? कायरता। दुख या आपत्ति का पूर्ण निश्चय न रहने पर उसकी संभावना मात्र के अनुमान से जो आवेग शून्य भय होता है उसे क्या कहते हैं? आशंका। अगला प्रश्न है, दुख की छाया हटाने के लिए किस बल का प्रयोग किया जाता है? ज्ञान बल, हृदय बल, शरीर बल। तो इन तीनों का ही प्रयोग किया जाता है। प्राणियों की किस दशा में भय से अधिक काम निकलता है? तो प्राणियों की असभ्य दशा में भय से अधिक काम निकलता है। भय नामक मनोविकार किस वर्ग का भाव है? तो दुखात्मक। जिस प्रकार सुखी होने का प्रत्येक प्राणी को अधिकार है, उसी प्रकार डैश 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 होने का भी है। तो रिक्त स्थान की पूर्ति करनी है तो इसमें क्या आएगा? मुक्तांतक। अगला प्रश्न है हमारा, आचार्य रामचंद्र शुक्ल से संबंधित कथनों पर विचार करें। आचार्य शुक्ल का जन्म अठारह ईस्वी में हुआ। शुक्ल जी की रचना चिंतामणि चार भागों में संपादित हो चुकी है। चिंतामणि को मंगला प्रसाद पारितोषिक पुरस्कार प्राप्त हुआ। बंगला उपन्यास शशांक का आचार्य शुक्ल ने अनुवाद किया। तो ये सभी सही है। अगला प्रश्न है, साधु से साधु प्रकृति वाले को किससे क्लेश पहुँचता है? तो क्रूर लोभियों से। अगला प्रश्न, छात्र धर्म के उच्च और पवित्र आदर्श को लेकर छात्र संघ की प्रतिष्ठा क्यों आवश्यक है? अर्थोन्माद को शासन के भीतर रखने के लिए। अगला प्रश्न, जो प्रयत्न द्वारा दूर किया जा सकता हो उसे कहते हैं साध्य विषय। असाध्य विषय क्या है? जिसका किसी प्रयत्न द्वारा निवारण असंभव हो। आचार्य शुक्ल के निबंध कौन सी प्रमुख पत्रिकाओं में छपते थे? तो आचार्य रामचंद्र शुक्ल के निबंध सरस्वती और आनंद कादम्बिनी पत्रिकाओं में छपते थे। तो ये आपके कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न है और ये पाठ का सार है। आप मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपको कैसा लगा, क्योंकि आप जब मुझे बताएँगे तभी मुझे पता चलेगा कि जो मैंने तैयार किया वो आपको कैसा लगा। इसी के साथ आप सभी का video देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद। नमस्कार।